नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। बड़ी खबर bihar की राजधानी patna से सामने आ रही है, जहां पर देर रात patna के बीचों बीच सड़क पर दो लड़कों को गोलियों से भून दिया जाता है। आपको बताएं कि बेखौफ अपराधियों का जो कहर है वो राजधानी patna में बढ़ता ही जा रहा है और इसी का असर है कि patna के अगम कुआं क्षेत्र में sheetla mandir के पास दो लड़कों की हत्या कर दी जाती है। वजह अभी तक सामने नहीं आई है और ये तब हुआ जब पुलिस उस एरिया में पेट्रोलिंग कर रही थी, लेकिन अपराधियों को किसी बात का डर नहीं था। वो मोटरसाइकिल पर सवार होकर आए और बड़े बेखौफ तरीके से उन्होंने दोनों युवकों पर गोलियां चला दी। आपको बताएं कि अपराधियों ने दो दोस्तों की गोली मारकर हत्या कर दी। वारदात मंगलवार की रात बाईपास थाने के sheetla mandir रोड में आरओबी के दक्षिण लोहा गोदाम के पास हुई। दोहरे हत्याकांड से इलाके में हड़कंप मच गया है। मृतकों में गुलजार बाग का रहने वाला दीपक रजक का बेटा चंदन कुमार, जो कि 30 वर्ष का था, और छोटी पहाड़ी निवासी सौरभ अभिनंदन उर्फ गोलू, जो कि 32 वर्ष का था, ये दोनों शामिल हैं। इधर स्कूटी सवार दो दोस्तों की गोली मारकर हत्या करने की खबर मिलते ही मौके पर पहुंची पुलिस ने छानबीन शुरू कर दी है। चंदन कंकड़बाग स्थित एक ट्रक पार्ट्स की दुकान में काम करता था, वहीं सौरभ जमीन की दलाली करता था। पुलिस ने दोनों शवों को जब्त कर लिया है। आपको बता दें कि चंदन रोज की तरह रात में दुकान का काम खत्म करके स्कूटी से घर लौट रहा था। उसके साथ उसका दोस्त सौरभ भी था। इसी बीच sheetla mandir रोड में लोहा गोदाम के पास बाइक सवार दो अपराधी आए और चंदन को रोक दिया। अपराधी चंदन और सौरभ से बहस करने लगे। इसी बीच बाइक सवार दो में से एक अपराधी ने पिस्टल निकाली और सौरभ और चंदन के सिर में गोली मार दी। हत्या करने के बाद अपराधी मंदिर की ओर भाग निकले। आपको बताएं कि इस खूनी वारदात के बाद पुलिस जमीन विवाद समेत अन्य पहलुओं पर तफ्तीश कर रही है। सौरभ जमीन के दलाली का काम करता था। इसके अलावा हाल में उसका किन लोगों के साथ झगड़ा हुआ था, इसका पता भी लगाया जा रहा है। जानकारी के अनुसार ये घटना रात करीब साढ़े नौ बजे के आसपास की है, जब दो दोस्त स्कूटी पर सवार होकर घर जा रहे थे। तब sheetla mandir रोड में अपराधियों ने घेर कर दोनों पर तवा तोड़ फायरिंग की, जिसमें चंदन की मौके पर ही मौत हो गई, जबकि अभिनंदन के इलाज के दौरान मौत हुई। वारदात की जानकारी मिलने के बाद आसपास के कई थाने की पुलिस घटनास्थल पर पहुंची और जांच के बाद दोनों शवों को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया। वारदात के बाद इलाके में सनसनी फैली हुई है और दोनों के परिजनों में चीख पुकार मची हुई है। दोनों के परिवार के लोग ये समझ नहीं पा रहे कि दोनों की हत्या क्यों की गई। फिलहाल पुलिस घटना के कारणों का पता लगा रही है। वहीं बाईपास थानेदार ने कहा कि सीसीटीवी फुटेज को पुलिस खंगाल रही है, जल्दी अपराधियों को गिरफ्तार कर लिया जाएगा। bihar की राजधानी patna, जहां पर लोग सबसे ज्यादा खुद को सुरक्षित महसूस करते हैं, वहीं पर बेखौफ अपराधियों का कहर दिन प्रतिदिन बढ़ता जा रहा है। लोग सुरक्षित नहीं है। और अब रात के साढ़े नौ बजे राजधानी patna के agam kuan क्षेत्र में एक ऐसी घटना हो जाती है जिससे लोग दहशत में आ जाते हैं। सड़क के बीचों बीच अपराधियों ने मिलकर घेर कर दो स्कूटी सवार युवकों की हत्या कर दी, जहां पर उस एरिया में पुलिस पेट्रोलिंग भी कर रही थी। हालांकि पुलिस मौके वारदात पर घटना के तुरंत बाद पहुंची, जिसके बाद पूरे मामले की तफ्तीश जारी है, जांच पड़ताल की जा रही है। लेकिन एक बार फिर से सवाल उठता है bihar सरकार पर, bihar की प्रशासन पर और उनकी लापरवाही पर कि आखिरकार इस तरह की घटनाएं क्यों हो रही है। लूट से लेकर हत्या की घटनाओं को बीच सड़क पर अंजाम दिया जा रहा है और अपराधियों का पता नहीं चल पा रहा है। फिलहाल के लिए इस अपडेट में इतना ही। नमस्कार।